हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल में। बात करने वाले हैं इस वीडियो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा पेश किए जाने वाले बजट की, और ये साल का अंतिम बजट है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के कार्यकाल का। इसके साथ ही इसमें काफ़ी कुछ कह सकते हैं बचत है, राहत है, बढ़त की उम्मीदें हैं सभी आमजन को, कर्मचारी वर्ग को, किसान वर्ग को, महिलाओं को, खिलाड़ियों को, सभी को ध्यान में रखते हुए ये बजट पेश किया जा रहा है। 10 फरवरी को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा बजट पेश किया जाएगा। इसी को लेकर अनुमान सामने आ रहे हैं कि सभी की आशाएँ हैं कि अच्छी अच्छी घोषणाएँ होंगी, उनके पक्ष में फैसले लिए जाएंगे। तो इसी को लेकर अपडेट्स देखेंगे कर्मचारियों से रिलेटेड और अन्य आम जन से लेकर कि किस प्रकार की घोषणाएं हो सकती है। जिस प्रकार से रुझान आ रहे हैं, बताया जा रहा है कि ये बजट जो है काफ़ी अच्छा बजट होने वाला है। बचत, राहत और बढ़त के हिसाब से इसमें कई फैसले लिए जाएंगे आम जन के हित में, जिनमें पाँच सौ रुपये में सिलेंडर है, दो सौ यूनिट तक फ्री बिजली, चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों का अलग कैडर है, चिरंजीवी का दायरा दस लाख पार होगा। इसके साथ ही बात करेंगे तो इसमें पेट्रोल डीजल पर मिलने वाला जो भी सेस है, वेट है, वो भी लगता है। इसमें जो राज्य सरकार है इसको घटा सकती है। इसके साथ ही आवागमन में बात करें महिलाओं को लेकर तो इनमें लगभग अभी महिलाओं को तीस प्रतिशत तक की छूट मिलती है, वो पूरी तरह से रोडवेज बस में महिलाओं को फ्री यात्रा का फ़ायदा दिया जा सकता है। बात करें कर्मचारी वर्ग की तो कर्मचारियों के लिए क्या-क्या इसमें राहत मिल सकती है। मुख्य रूप से कर्मचारियों के लिए बात करें हम तो कर्मचारियों के लिए ओपीएस तो एक बड़ा फैसला मुख्यमंत्री गहलोत द्वारा किया गया है। अभी पाँच लाख से अधिक कर्मचारी हैं, अब एक लाख बोर्ड, निगम, आयोग आदि के कर्मचारियों को भी इसका लाभ मिल सकता है। यानी ओपीएस का लाभ बोर्ड, निगम कर्मचारी जो है उनको भी ओपीएस का लाभ मिल सकता है। इसके साथ ही ओपीएस के लिए क्वालिफाइंग सर्विस की जो लिमिट है दिल्ली और हिमाचल की तर्ज पर अट्ठाईस साल से घटाकर बीस साल की जा सकती है। साथ ही बात करें चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों के लिए अलग से कैडर बन सकता है, ऐसे में उनकी पदोन्नति के रास्ते खुलेंगे। वहीं प्रमोशन को लेकर बात सामने आ रही है कि कर्मचारियों के प्रमोशन की जो रैंकिंग चलती है नौ, अठारह, सत्ताईस साल के फिक्सेशन की, उसकी जगह आठ, सोलह, चौबीस और अट्ठाईस साल के प्रावधान को मंजूरी संभव है। ऐसे में तीन की जगह चार प्रमोशन कर्मचारियों को मिल पाएंगे। वहीं पेंशन की बात हो रही है तो विधवा, बुजुर्ग, दिव्यांग समेत एक करोड़ लोगों को सामाजिक सुरक्षा पेंशन अभी मिल रही है। यह पाँच सौ से पंद्रह सौ रुपये के बीच है, जिसे अधिकतम तीन हज़ार रुपये तक भी किया जा सकता है, ऐसा संभव है। इसके साथ ही कर्मचारियों के लिए और भी है कि खबरें आ रही है जिस प्रकार से प्रोबेशन को लेकर कि प्रोबेशन एक साल का किया जा सकता है और कर्मचारियों के हित में इस प्रकार के निर्णय लिए जा रहे हैं। साथ ही रोज़गार को लेकर भी है कि रोज़गार भत्ता जो है कर्मचारियों जो बेरोज़गार है उनके लिए है रोज़गार भत्ता दिया जाता है। अभी चार हज़ार और पैंतालीस रुपये महिलाओं को दिया जाता है, जिसमें इंटर्नशिप की शर्त होती है। अब इंटर्नशिप की शर्त हटा दी जा सकती है और रोज़गार भत्ता जो है उनको मिलेगा। चिरंजीवी योजना में भी दस लाख रुपए का मुफ्त इलाज है जिसे बढ़ाया जा सकता है। निःशुल्क दवाएं भी है, वो अभी नौ सौ सत्रह प्रकार की दवाएं मिल रही हैं, इसे बढ़ाया जा सकता है। इसके साथ ही ग्राम पंचायत स्तर तक मेडिकल सुविधा का विस्तार किया जाएगा। तो काफ़ी कुछ करने की कोशिश है इस बजट में। अब देखते हैं कल मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा किस प्रकार से बजट घोषित किया जाता है और उसके अनुरूप ही कार्य योजना होगी। कर्मचारी, आमजन, किसान सभी वर्ग को ध्यान में रखते हुए। इसके साथ ही बात करें तो नए जिलों की घोषणा भी संभव है, जिसमें सात नए जिलों की बात कही जा रही है और साथ ही दो नए संभाग की बात भी हो रही है। तो ये तमाम तरह की अपडेट्स है बजट को लेकर आगामी जो 10 फरवरी को पेश किया जाएगा। धन्यवाद।